Hi guys, welcome you all once again. So आज की इस वीडियो में हम लोग स्क्वायर वेव्स को जनरेट करेंगे बाय यूजिंग CTC Mode. तो यहाँ पर सबसे पहले आपको पता होना चाहिए CTC Mode है क्या, इसकी फंक्शनिंग आपको पता होनी चाहिए और इसमें जो रजिस्टर्स होते हैं उनको कैसे सेट करना है ये चीज़ भी आपको आनी चाहिए। तो अगर आपको ये सारी चीज़ें नहीं पता तो आप इससे जो प्रीवियस वीडियोस हैं दो तीन उनको ज़रूर से देख लीजिएगा, क्योंकि उन वीडियोस में मैंने ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से एक्सप्लेन की हैं। तो फ़िलहाल हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पर अपनी कुछ कैलकुलेशंस को देखना होगा। मैं यहाँ पर कंसिडर कर रहा हूँ कि हमारा जो सीपीयू है वो 1 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पर ऑपरेट हो रहा है और सेम फ्रीक्वेंसी पर ही हम लोग अपने Timer को भी ड्राइव कर रहे हैं। नाउ हम लोगों का जो Timer 2 है उसमें कुछ प्री डिफाइंड प्री स्केलर्स हमको मिलते हैं, इनकी वैल्यूज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं। Now suppose अगर आप यहाँ पर 8 प्री स्केलर यूज़ करते हैं तो इसके करस्पॉन्डिंग हमारी जो इफेक्टिव फ्रीक्वेंसी आएगी वो आएगी 125 किलोहर्ट्ज़। ये फ्रीक्वेंसी बेसिकली आई कैसे, आप लोग 1 मेगाहर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी को जब डिवाइड करेंगे 8 से तो इस केस में आपको जो इफेक्टिव फ्रीक्वेंसी मिलेगी वो मिलेगी 125 किलोहर्ट्ज़। और इसी फ्रीक्वेंसी से आपका जो Timer है वो अपनी वैल्यूज़ को इंक्रीमेंट भी करेगा। तो इस फ्रीक्वेंसी के करस्पॉन्डिंग अगर आप यहाँ पर अपना इफेक्टिव टाइम निकालते हैं तो ये टाइम आपको मिलेगा 0.008 मिलीसेकेंड्स। इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो Timer है उसकी वैल्यूज़ हर 0.008 मिलीसेकेंड्स के बाद इंक्रीमेंट होंगी। सेम वे में आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं अलग अलग प्री स्केलर्स के लिए हमको अलग अलग यहाँ पर इफेक्टिव फ्रीक्वेंसीज और इफेक्टिव टाइम मिलेगा। अगर आप यहाँ पर प्री स्केलर 1024 लेते हैं तो इसके करस्पॉन्डिंग आपका जो इफेक्टिव फ्रीक्वेंसी है वो आएगी 0.976 किलोहर्ट्ज़ और आपका जो इफेक्टिव टाइम आएगा वो आएगा 1.025 milliseconds. Now OC2 pin के थ्रू जो भी आप यहाँ पर Square Wave जनरेट करने वाले हैं उसकी फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करने के लिए हम लोगों के पास यहाँ पर एक फॉर्मूला है और इस फॉर्मूले के थ्रू आप लोग मिनिमम और मैक्सिमम पॉसिबल फ्रीक्वेंसी को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो मिनिमम फ्रीक्वेंसी जो है आप लोगों की यहाँ पर आएगी 1.9073 हर्ट्ज, ठीक है। और ये जो आपकी फ्रीक्वेंसी होगी ये कब जनरेट होगी, जब आप यहाँ पर प्री स्केलर 1024 लेंगे और OCR2 में वैल्यू 255 देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बेसिकली करना क्या है, एन में 1024 वैल्यू देनी होगी और आपका ओ सी आर टू में जो वैल्यू है आप देंगे 255 और हम लोगों का जो क्लॉक फ्रीक्वेंसी है ये हम लोगों ने 1 मेगाहर्ट्ज़ ली है। तो यहाँ पर जब आप वैल्यूज़ पुट करेंगे तो उसके करस्पॉन्डिंग आपकी जो फ्रीक्वेंसी है वो मिलेगी आपको 1.9073 हर्ट्ज़। नाउ इस फ्रीक्वेंसी के करस्पॉन्डिंग आपका जो टोटल टाइम आएगा वो आएगा 524.3 मिलीसेकेंड्स। और यहाँ पर हम लोगों की जो वेव है वो स्क्वायर टाइप है, तो इसमें आपका ऑन टाइम और ऑफ टाइम इक्वल होगा, जो कि आपका होगा 262.15 मिलीसेकेंड्स। सेम वे में आप लोग यहाँ पर जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी जनरेट कर सकते हैं वो है 500 किलोहर्ट्ज़। और ये फ्रीक्वेंसी आप लोग कब जनरेट कर पाएंगे? जब आप यहाँ पर प्री स्केलर 1 लेंगे और ओ सी आर टू में वैल्यू 0 देंगे। ठीक है, यहाँ पर अगर आप वैल्यू 1 देते हैं, यहाँ पर आप 0 देते हैं और यहाँ पर आपका 1 मेगाहर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी है, तो इसके करस्पॉन्डिंग आपका जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है वो आएगा 500 किलोहर्ट्ज़। तो इस फ्रीक्वेंसी के करस्पॉन्डिंग जो आपका टोटल टाइम आएगा वो होगा 0.002 मिलीसेकेंड्स, या फिर आप इसको 2 माइक्रोसेकेंड्स भी बोल सकते हैं। और जो हम लोग यहाँ पर पल्स जनरेट करेंगे वो स्क्वायर टाइप है, तो इस केस में आपका जो ऑन टाइम है और जो ऑफ टाइम है वो दोनों इक्वल होंगे और ये बेसिकली आपके आएंगे 1 माइक्रोसेकेंड्स। तो ये हम लोगों की फ्रीक्वेंसी रेंज है जो कि आप लोग ओ सी टू के थ्रू प्रोड्यूस कर सकते हैं। Now suppose अगर आप लोग यहाँ पर जो मिनिमम फ्रीक्वेंसी है इससे बिलो फ्रीक्वेंसी को जनरेट करना चाहते हैं तो ये चीज़ यहाँ पर ओ सी टू के थ्रू पॉसिबल नहीं हो पाएगी। इसके लिए आपको इंटरप्ट्स को यूज करना पड़ेगा और जो नॉर्मल आपकी पिन्स हैं उनके थ्रू आप अपनी वेव्स को जनरेट कर सकते हैं। ओके, और सेम वे में आपकी जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है वो 500 किलोहर्ट्ज़ है, इससे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी भी आप लोग यहाँ पर ओ सी टू के थ्रू जनरेट नहीं कर सकते हैं। उसके लिए आप लोगों को अपनी जो 1 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी है जिसके थ्रू आप अपने Timer को रन कर रहे हैं उस फ्रीक्वेंसी को बढ़ाना पड़ेगा। तो इंटरप्ट का जो ये कंसेप्ट है इसको हम लोग आगे आने वाली वीडियो में कवर करेंगे। फिलहाल हम लोग यहाँ पर 1024 प्री स्केलर लेंगे और ओ सी आर टू की जो वैल्यू है वो 255 लेंगे और इसके करस्पॉन्डिंग देखेंगे आपका किस तरीके का जो वेव है वो जनरेट होता है और इसको हम वेरीफाई भी करेंगे आपका जो टोटल टाइम है वो इतना एग्जैक्टली आ रहा है या फिर नहीं। ठीक है, तो देखते हैं हम लोग अपने प्रोग्राम को। सो, प्रोग्रामिंग में सबसे पहले आपको A V R slash I O dot H नाम के हेडर फाइल को इंक्लूड करना है और इसके बाद आपका यहाँ पर मेन फंक्शन आएगा। Now main function के अंदर सबसे पहले आपको T C C R two register को सेट करना है।
हम लोग यहाँ पर प्री स्केलर 1024 ले रहे हैं, तो इसके करस्पॉन्डिंग आपकी यहाँ पर जो वैल्यूज़ हैं ये 1, 1 और 1 आएंगी। और यहाँ पर हम लोगों का जो Timer 2 है वो CTC Mode में यूज़ होने वाला है, तो इसके करस्पॉन्डिंग आपका जो डब्ल्यू जी एम टू वन है इसकी वैल्यू 1 होगी और डब्ल्यू जी एम टू ज़ीरो की वैल्यू 0 होगी। नेक्स्ट, इसके बाद हम ओ सी टू पिन को टॉगल मोड में यूज़ करना चाहते हैं, तो उसके करस्पॉन्डिंग आपका जो कॉम टू ज़ीरो है इसकी वैल्यू 1 होगी और कॉम टू वन की वैल्यू 0 होगी। और इसके बाद आपका जो F O C two bit है इसको आप 0 ही रखेंगे, क्योंकि यहाँ पर कोई भी आप फोर्सफुली कंपैरिजन नहीं करने वाले। तो इसके करस्पॉन्डिंग आपका जो यहाँ पर कोड बनेगा हेक्स कोड, वो बनेगा ज़ीरो एक्स वन एफ। तो यही चीज़ आप लोगों ने यहाँ पर लिख दी। नेक्स्ट, इसके बाद आपको यहाँ पर जो पी बी थ्री पिन है इसको एज आउटपुट पिन डिफाइन करना पड़ेगा, क्योंकि आप यहाँ पर जो ओ सी टू पिन है या फिर आप कह सकते हैं पी बी थ्री जो पिन है इसके थ्रू वेव फॉर्म्स को जनरेट करना चाहते हैं। तो इसके करस्पॉन्डिंग आपका यहाँ पर जो डी डी आर बी में वैल्यू है वो जाएगी ज़ीरो एक्स ज़ीरो एट। नेक्स्ट, इसके बाद आपको ओ सी आर टू रजिस्टर में वैल्यूज देनी होती हैं। ओ सी आर टू बेसिकली है क्या, ये आपका आउटपुट कंपेयर रजिस्टर है और इसमें जो वैल्यूज होंगी वो बेसिकली 0 से 255 के बीच में ही हो सकती हैं। और जो भी आपका यहाँ पर आउटपुट जनरेट होगा ओ सी टू पिन से, उसकी जो फ्रीक्वेंसी होगी वो बेसिकली डिपेंड करेगी आपके ओ सी आर टू रजिस्टर की वैल्यू के ऊपर। नेक्स्ट, इसके बाद आपको यहाँ पर एक इनफाइनाइट लूप लगाना है और इस लूप के अंदर बेसिकली यहाँ पर कुछ भी नहीं आएगा। नाउ इस कोड में बेसिकली होगा क्या, आपने ओ सी आर टू जो है उसमें वैल्यू दे दी है 255 और इनिशियली आपका जो Timer है या T C N T two है उसकी वैल्यू होगी 0 और वाइल लूप के अंदर ही आप लोगों का जो Timer है वो इंक्रीमेंट करता रहेगा अपनी वैल्यूज़ को। आ, ये फर्स्ट टाइम में अपनी वैल्यू 1 करेगा और इस वैल्यू को बार बार हम यहाँ पर कंपेयर करेंगे 255 से, ठीक है। तो यहाँ पर कंपैरिजन मैच नहीं होगा तो फिर से आपका Timer जो है अपनी वैल्यू को इंक्रीमेंट करेगा और ये वैल्यू आपकी 255 तक इंक्रीमेंट होती रहेंगी। अब जैसे ही आपका यहाँ पर ये वैल्यू 255 होगी वैसे ही आपका यहाँ पर कंपैरिजन मैच हो जाएगा और जैसे ही आपका यहाँ पर कंपैरिजन मैच हो जाएगा तो इसके करस्पॉन्डिंग आपका जो ओ सी टू पिन है यहाँ पर आपकी टॉगलिंग होगी। मतलब कि इनिशियली अगर आपका यहाँ पर जो वैल्यू है पिन की अगर लो थी तो आपकी ये हाई हो जाएगी। अब जैसे ही आपकी ये हाई हुई उसके बाद अगेन आपका जो Timer है उसकी वैल्यू फिर से ज़ीरो हो जाएगी। अब अगेन आपका वाइल लूप में ये जो वैल्यू है ज़ीरो से इंक्रीमेंट होती रहेगी, 255 तक जाएगी। जब तक ये आपकी वैल्यू 255 तक जाएगी तब तक ओ सी टू में आपको हाई ही मिलेगा। अब नेक्स्ट टाइम में जैसे ही आपका यहाँ पर कंपैरिजन मैच होगा, अगेन आपका यहाँ पर ये जो ओ सी टू पिन है ये टॉगल कर जाएगी, तो आपका यहाँ पर हाई से जो वैल्यू है वो लो हो जाएगी। फिर अगेन नेक्स्ट टाइम में जब कंपैरिजन मैच होगा तो आपकी ये लो से हाई होगी एंड सो ऑन। तो यहाँ पर आपका जो ये टोटल टाइम है ये आएगा समथिंग अराउंड 524.3 मिली सेकेंड्स। और अगर आप बात करें ऑन टाइम और ऑफ टाइम की तो वो अप्रॉक्सीमेटली 262 मिली सेकेंड्स के आसपास आएगा। तो इस प्रोग्राम को हम लोग यहाँ पर से पहले कंपाइल करेंगे और इसके बाद इसके आउटपुट को हम लोग सिमुलेट करके देख लेंगे। तो बिल्ट हो चुका है हम लोगों का प्रोग्राम। नेक्स्ट इसको हम लोग अपने प्रोटियस में सिमुलेट करके देख लेंगे। तो यहाँ पर सिमुलेशन में आपको Atmega8 Microcontroller यूज़ करना है और साथ ही आपको यहाँ पर एक ऑसिलोस्कोप को यूज़ करना है। यहाँ पर जो भी वेव्स आप जनरेट कर रहे हैं वो ओ सी टू पिन के थ्रू कर रहे हैं, तो आपने इस पिन को यहाँ पर ऑसिलोस्कोप से कनेक्ट कर लिया। नेक्स्ट इसके बाद आपको अपनी प्रोग्रामिंग को यहाँ पर फीड करना है, तो आपकी जो भी यहाँ पर हेक्स फाइल जनरेट हुई होगी उसको आप यहाँ से फीड कर लेंगे और इसके बाद आपको यहाँ पर अपने सिमुलेशन को रन करना है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे हम लोगों की Square Wave जनरेट हो रही है। थोड़ा सा मैं इसको जूम इन कर लेता हूँ। ओके, तो इसके बाद हम लोगों ने अपना जो विड्थ है उसको मेज़र करना है। तो इसको हम वन शॉट कर लेते हैं और कर्सर को हमने ऑन कर लिया। तो यहाँ से आप अगर इसको मेज़र करें तो आपकी ये जो वैल्यू है वो आ रही है 524 मिली सेकेंड्स। तो इस चीज़ को हम लोगों ने अपने फॉर्मूले से भी निकाला था, तो वहाँ पर जो वैल्यू है आपकी 524.3 मिली सेकेंड्स आ रही थी और यहाँ पर हम लोगों की अप्रॉक्सीमेटली 524.07 मिली सेकेंड्स आ रही है। तो ये काफ़ी हद तक, अ, इक्वल ही है, ठीक है। तो इसके बाद आप चाहें तो अपनी जो प्रोग्रामिंग है उसमें कुछ वैल्यूज़ को चेंज करके अपना आउटपुट देख सकते हैं। अगर आप यहाँ पर ओ सी आर टू की वैल्यू 255 की जगह 127 कर दें तो यहाँ पर आपकी जो विड्थ है वो और कम हो जाएगी, ठीक है। तो इसको हम देख लेते हैं, फिर से स्टॉप करेंगे और फिर से प्ले करेंगे तो आप देख पाएंगे आपकी जो यहाँ पर विड्थ थी वो जस्ट हाफ हो चुकी होगी। यहाँ पर आपका अगर टोटल टाइम आप देखें तो वो आपको जस्ट हाफ मिलेगा। इसको मैं थोड़ा सा जूम इन करता हूँ तो ये आपको 261.37 मिली सेकेंड्स मिल रहा है। तो जैसे जैसे आप यहाँ पर अपनी ओ सी आर टू की वैल्यूज़ को चेंज करेंगे वैसे वैसे आपके यहाँ पर जो फ्रीक्वेंसीज़ हैं वो चेंज होंगी और आपका जो टोटल टाइम है वो भी चेंज होगा। सो आई होप आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और आपको यहाँ पर एग्जैक्टली आउटपुट नहीं मिल रहा है तो आप इस चीज़ को यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। ये जो आपका ऑसिलोस्कोप है इसकी सेटिंग्स को आपको चेंज करना होगा। सो बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग ज़रूर से शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।